हाई फ्रेंड्स स्वागत है आपका सबका एजूकेशन में और आज हम लों पढ़ेंगे पी ब्लोक एलिमेंट तो चलिए इसे समझने के लिए चलते हैं सबका एजूकेशन में सो फ्रेंड्स अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो कर लीजे और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजे ताकि उन्हें भी इस वीडियो से लाब मिलता है तो अब चलिए समझते हैं कि पी ब्लोक एलिमेंट क्या होता है जब एलिमेंट के इलिक्ट्रोन इंटर इंटर इन्टू और वाइटल कॉल्ड पी ब्लोक एलिमेंट जब element के electron इंटर करता है P और वाइटल में तो उसको हम लोग कहते हैं P block element जेनरली electronic configuration NS2, NP126 P block element contain 6 group 13 to 18 13 to 18 group को हम लोग कहते हैं P block element ये देखिए group 13 के element है और group 13 का electronic configuration होता है NS2, NP1 देखिए बुरोन का अगर हम लोग electronic configuration लिखेंगे तो इसका atomic number 5 होता है और इसका electronic configuration होगा 1S2, 2S2, 2P1 यहाँ पर N है 2 और ये P और ये 1 NS2 है, यहाँ पर N के जगह है 1 और ये S और ये 2 तो अब चलिए इसे आगे समझते हैं ग्रूप 14 ग्रूप 14 का electronic configuration होता है NS2, NP2 ये देखिए group 14 के element है इसका electronic configuration अगर हम लोग लिखेंगे carbon का तो इसका atomic number 6 होता है इसका electronic configuration होगा 1S2, 2S2, 2P2 अब चलिए इसे आगे समझते हैं ये देखिए group 15 है और इसका electronic configuration होता है NS2, NP3 अगर हम लोग nitrogen का electronic configuration लिखेंगे ये group 15 के element है अगर nitrogen का electronic configuration लिखेंगे तो इसका electronic configuration होगा 1S2, 2S2, 2P3 तो अब चलिए इसे आगे समझते हैं group 16 group 16 का electronic configuration होता है NS2, NP4 ये देखिए group 16 के element है अगर oxygen का हम लोग electronic configuration लिखेंगे तो इसका atomic number 8 होता है और इसका electronic configuration होगा 1S2, 2S2, 2P4 group 17 group 17 का electronic configuration होता है NS2, NP5 ये देखिए group 17 के element है अगर fluorine का electronic configuration लिखेंगे तो इसका atomic number 9 होता है और इसका electronic configuration होगा 1S2, 2S2, 2P5 group 18 इसका electronic configuration होता है NS2, NP6 ये देखिए group 18 के element है अगर helium का electronic configuration लिखेंगे तो इसका atomic number 2 होता है इसका electronic configuration होगा 1S2 अगर neon का हम लोग electronic configuration लिखेंगे तो इसका atomic number 10 होता है और इसका electronic configuration होगा 1S2, 2S2, 2P6 तो आई होप कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा और अच्छा लगा होगा वीडियो पसंद आ रहा तो वीडियो को लाइक कीजे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजे और हाफ फ्रेंड्स कमेंट में चरूर बताईएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा तो हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में सौभी के लिए थांक्यू